मनिश्य के जीवन कार्थ क्या है? मनिश्य के मानव शरीर क्यों प्राप्त हुआ है? इस मानव शरीर का लक्ष क्या है? तो देखें, जीवन जीना और जीवन गुजारना दोनों में बहुत अंतर होता है क्योंकि पशुपक्षी भी जीवन गुजारते हैं परन्तो मनिश्य को ये जो मानव शरीर प्राप्त हुआ है इसका कोई ना कोई मुख्य उद्देश्य, कोई ना कोई लक्ष अवश्य होता है और इस मानव उद्देश्य का मतलब केवल ये नहीं है कि आपको एक बड़ा आदमी बनना है, सफलताओं को चुना है इसके अतिरिक्त भी मनिश्य का एक उद्देश्य होना चाहिए वो है एक भक्त बनने का, भक्ती करने का, संकिर्टन करने का, प्रभु के नाम को स्मरन करने का परन्तो आप इस कार्य को बिल्कुल भूल जाते हो स्वैम से सोचके देखिए यदि आपकी भी दिंचर्या पशों की तरह रहेगी तो आप में और पशों में क्या अंतर रह जाएगा क्योंकि पशों क्या करते हैं स्नान करते हैं, खाते हैं, पीते हैं दिंचर्या में यहाँ से वाह गूमते हैं रात में सुझाते हैं मनश की दिनचर्या भी वरतमान समय में कुछ ऐसी ही है और इसे अलग-अलग दिखाने के लिए अलग-अलग स्पष्ट रूप से बताने के लिए भगवान ने यह जो मानव पर शरीर बनाया है वो भक्ती करने के लिए भी बनाया है परंतु मनुष इस कारे को नहीं करता यह जो मानाव शरीर है से स्वभागी प्राप्त हुआ है बक्ती करने का उनका स्मराण करने का परंतु मनुष इस कारे नहीं करता और अपनी दिन्चर्या को एक पाशुकी भाती बनाये रखता है